कचहरी, अस्पताल और police station, ये तीन ऐसे स्थान है जहाँ जीवन में एक बार ही सही हर आदमी का पाला कभी न कभी जरूर पड़ता है। police थाने का नाम सुनते ही police का खौफनाक चेहरा लोगों के सामने आने लगता है। अमूमन आपने सुना होगा कि police ने दबाव बनाकर FIR बदल दी है। police आम नागरिकों द्वारा कानून की कम जानकारी होने का फायदा उठाती है। किसी भी अपराध की रिपोर्ट police को दर्ज करवाने के लिए जैसे ही आप थाने में जाते हैं तो आपको अपने साथ घटे अपराध की जानकारी देने को कहा जाता है। इसमें अपराध का समय, स्थान, मौके की स्थिति इत्यादि की जानकारी पूछी जाती है। यह सह, यह सब जानकारी डेली डायरी में लिखी जाती है, जिसे रोजनामचा भी कहा जाता है। बहुत से अनजान लोग इसे ही FIR समझ लेते हैं और अपनी तरफ से संतुष्ट हो जाते हैं। इसलिए जब भी अपराध की रिपोर्ट दर्ज करवाएं, FIR लिखवाएं और इसकी कॉपी लें। यह आपका अधिकार है, वो भी मौलिक अधिकार। FIR दर्ज करने में लापरवाही और देरी के लिए भी आप जिम्मेदार अधिकारी की शिकायत कर सकते हैं। FIR की पहचान के लिए इस पर FIR नंबर भी दर्ज होते हैं। इससे आगे इस नंबर के मामले में प्रक्रिया चलाई जा सके। अहम बात यह है कि FIR पंजीकृत करने के लिए किसी भी प्रकार की फीस नहीं लगती है। इस बात को हमेशा सुनिश्चित कर लें। यदि police अधिकारी इसकी मांग करता है तो तुरंत उसकी शिकायत बड़े police अधिकारियों को कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा किस बात को हम FIR करते समय अपने को हमेशा ध्यान रखना पड़ता है। FIR यानी कि प्रथम सूचना रिपोर्ट तुरंत दर्ज करवाएं। यदि किसी कारण से देर हो जाती है तो फॉर्म में इसका उल्लेख करें। यदि शिकायत मौखिक रूप से दे रहे हैं तो थाना प्रभारी आपकी शिकायत लिखेगा और समझाएगा। कार्बन शीट से शिकायत की चार कॉपियां होनी चाहिए। शिकायत को सरल और स्पष्ट रखें या विशिष्ट भी रख सकते हैं। तकनीकी के तहत जटिल शब्दों का प्रयोग न करें। ध्यान रखें कि आपके आगमन और प्रस्थान का समय FIR और police station के डेली डायरी में अंकित हो जाता है। FIR में क्या-क्या जानकारी देनी चाहिए?
आप किस क्षमता में जानकारी दे रहे हैं, अपराध का दोषी कौन है, अपराध किसके खिलाफ किया गया है, अपराध होने का समय क्या था, अपराध कौन सी जगह पर हुआ, इसके अलावा अपराध किस तरीके से हुआ, अपराध के समय कोई गवाह थे, अपराध से होने वाला नुकसान क्या हुआ। ये सभी प्रक्रिया होने पर शिकायत को ध्यान से पढ़ें, उसके बाद उस, उस पर दस्तखत कर दें। थाना प्रभारी इसे अपने रिकॉर्ड में रखेगा। शिकायतकर्ता का ये अधिकार है कि इसकी एक कॉपी उसे भी मिले। इसके लिए कोई फीस या शपथ पत्र देने की जरूरत नहीं है। इस बात को भी ध्यान रखें। अब शिकायत करने के लिए पुलिस थाने जाने की जरूरत नहीं रही है। आप ऑनलाइन अपनी शिकायत दर्ज करवा सकते हैं। शिकायत दर्ज करने के 24 घंटे के भीतर थाना प्रभारी आपको फोन करेगा, जिसके बाद आप अपनी शिकायत की स्थिति को ऑनलाइन ही ट्रैक कर सकते हैं। ऑनलाइन शिकायत करने के लिए आपको अपना ईमेल और टेलीफोन नंबर भी दर्ज कराना होगा, जिससे police आपको संपर्क कर सके। एक मामले ध्यान रखिएगा, सर्वोच्च न्यायालय ने FIR को क्या कहा, वो कहते हैं कि प्राथमिक यानी कि FIR दर्ज करने को अनिवार्य बनाने का फैसला दिया है सुप्रीम कोर्ट ने। FIR दर्ज नहीं करने वाले police अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई का आदेश भी न्यायालय ने दे दिया है। न्यायालय ने यह भी व्यवस्था दी है कि FIR दर्ज होने के एक सप्ताह के अंदर प्रारंभिक यानी कि प्राथमिक जांच पूरी की जानी चाहिए। इस जांच का मकसद मामले की पड़ताल और गंभीर अपराध है या नहीं जांचना है। इस तरह police इसलिए मामला दर्ज करने से इनकार नहीं कर सकती है कि शिकायत की सच्चाई पर उन्हें संदेह है। हाँ, ये बात ध्यान रखिएगा, संज्ञेय अपराध के मामलों में तुरंत FIR दर्ज करना अनिवार्य है। FIR की कॉपी लेना शिकायतकर्ता का अधिकार है, इसके लिए मना नहीं किया जा सकता। संज्ञेय अपराध की FIR में लिखे गए घटनाक्रम व अन्य जानकारी को शिकायतकर्ता को पढ़कर सुनाना अनिवार्य है। आप सहमत हैं तो उस पर हस्ताक्षर किए जाने चाहिए। यह जरूरी नहीं है कि शिकायत दर्ज करवाने वाले व्यक्ति को अपराध की व्यक्तिगत जानकारी हो या फिर उसके सामने ही अपराध हुआ हो। FIR में police अधिकारी स्वयं की ओर से कोई भी शब्द या टिप्पणी नहीं जोड़ सकता है। इस बात को जरूर जान लें। अगर आपने संज्ञेय अपराध की सूचना police को लिखित रूप में दी है तो police को FIR के साथ आपकी शिकायत की कॉपी लगाना जरूरी है।
FIR दर्ज करने के लिए यह जरूरी नहीं है कि शिकायत करने वाले को अपराध की व्यक्तिगत जानकारी हो या उसने अपराध होते हुए देखा हो। अगर किसी वजह से आप घटना की तुरंत सूचना police को नहीं दे पाए तो घबराने की जरूरत नहीं है। ऐसी स्थिति में आपको सिर्फ देरी की वजह बतानी होगी। कई बार police FIR कर दर्ज करने से पहले ही मामले की जांच पड़ताल शुरू कर देती है, जबकि होना यह चाहिए कि पहले FIR दर्ज हो और फिर जांच पड़ताल। घटना स्थल पर FIR दर्ज कराने की स्थिति में अगर आप FIR की कॉपी नहीं ले पाते हैं तो police आपको FIR की कॉपी डाक से भेजेगी। आपकी FIR पर क्या कार्रवाई हुई, इस बारे में संबंधित police आपको डाक से सूचित करेगी। अगर अदालत द्वारा दिए गए समय में police अधिकारी शिकायत दर्ज नहीं करता या इसके प्रति आपको उपलब्ध नहीं कराता या अदालत के दूसरे आदेशों का पालन नहीं करता तो उस अधिकारी के खिलाफ कार्रवाई के साथ उसे जेल भी हो सकती है। इस बात को सुनिश्चित कर लें, स्पष्ट रूप से जान लें। यदि मान लीजिए आपका FIR दर्ज न हो तो आप क्या करें? अगर थाना प्रमुख आपकी शिकायत की FIR दर्ज नहीं करता है या मना करता है तो आप उनकी शिकायत रजिस्टर्ड डाक के माध्यम से जो एसपी है या डीएसपी है उसको भेज सकते हैं, यानी कि सीनियर police ऑफिसर को आप भेज सकते हैं। जो आपके एसपी है आपकी शिकायत पर कार्रवाई शुरू कर सकता है। इसके अलावा FIR नहीं दर्ज किए जाने की स्थिति में आप अपने क्षेत्र के मजिस्ट्रेट के पास police को दिशा निर्देश के लिए कंप्लेंट पिटीशन दायर भी कर सकते हैं। 24 घंटे के भीतर केस दर्ज कर आपको FIR की कॉपी उपलब्ध कराए, इस बात का मजिस्ट्रेट जो है आदेश दे सकता है। मजिस्ट्रेट के आदेश पर भी police अधिकारी समय पर शिकायत दर्ज नहीं करता है या फिर FIR की कॉपी उपलब्ध नहीं करवाता है तो उस अधिकारी के खिलाफ कार्रवाई और जेल भी हो सकती है। आपको किन बातों को ध्यान रखना है? FIR की कॉपी पर उस police station की मुहर, थाना प्रमुख के हस्ताक्षर होने चाहिए। FIR की कॉपी आपको देने के बाद police अधिकारी अपने register में लिखेगा कि सूचना की कॉपी शिकायतकर्ता को दे दी गई है। आपकी शिकायत पर हुई प्रगति की सूचना संबंधित police आपको डाक से भेजेगी। आपको और police को सही घटना स्थल की जानकारी नहीं है तो भी चिंता की बात नहीं है। police तुरंत FIR दर्ज कर जांच शुरू कर जांच शुरू कर देगी। हालांकि जांच के दौरान घटना स्थल का थाना क्षेत्र पता लग जाता है तो संबंधित थाने में केस को ट्रांसफर कर दिया जाएगा, जिसको हम लोग जीरो FIR कहते हैं। FIR दर्ज करवाने का कोई शुल्क नहीं लिया जाता। अगर आपसे कोई भी FIR दर्ज करवाने का नाम पर रिश्वत, नगद की मांग करे तो उसकी शिकायत जरूर करें।
आपको लिखना क्या है जो हम हकीकत में बता रहे हैं। हम सभी को कभी न कभी FIR लिखाना ही पड़ जाता है, चाहे खुद के लिए या किसी जानने वालों के लिए। अक्सर लोगों की शिकायत होती है कि उनकी FIR थाने में नहीं लिखी गई या फिर मजिस्ट्रेट के यहाँ FIR के लिए किया गया आवेदन निरस्त हो गया। इसके तो कई कारण हो सकते हैं, किंतु एक कारण यह भी होता है कि आपके लिखने का तरीका गलत हो। FIR को कम से कम शब्दों में स्पष्ट और पूरे मामलों को लिखना चाहिए, क्योंकि न्यायालय में आपका केस इसी आधार पर चलता है। आसान भाषा में FIR को लिखने का तरीका हम यहाँ पर बता रहे हैं, क्योंकि FIR लिखने में गलती हो तो आपको न्याय नहीं मिल सकता। तो इसलिए हम कुछ बातें आपको ध्यान रख रहे हैं। सबसे पहली बात, कब, यानी कि तारीख और समय जरूर लिखें। FIR में आप घटना के समय तारीख की जानकारी लिखेंगे तभी जाकर जो है FIR कंप्लीट माना जाएगा। कहाँ, कब, कब हो गया पहला पॉइंट। दूसरा है कहाँ, कौन सी जगह में हुआ, घटना कहाँ पर हुई, इसकी जानकारी FIR में उल्लेख करें। फिर उसके बाद बात है किसने, अपराध किस व्यक्ति ने किया, वो ज्ञात है या अज्ञात है, एक है या अनेक व्यक्ति है, उसका नाम पता आदि उल्लेख करें। फिर चौथा पॉइंट आता है किसको, किसके साथ अपराध किया गया है, वो पीड़ित है, उन सब का नाम लिखें। किसके साथ अपराध हुआ है, जो पीड़ित पक्षकार है उसका नाम लिखें। किस लिए, यह एक मुख्य विषय होता है। इसी से यह पता चलता है कि कोई कार्य अपराध है या अपराध नहीं है। इसको आपको समझने की जरूरत है। मान लीजिए किस लिए मतलब कब दायर किया जाता है। मान लीजिए ए एक व्यक्ति है, बी पर गोली चला चला देता है और बी की मृत्यु हो जाती है, तो यहाँ पर ए यहाँ पर दोषी होगा, इसके विरुद्ध में FIR होगा। ए एक व्यक्ति बी पर अपनी पिस्तौल तान देता है और बी अपने बचाव में ए पर गोली चला देता है, जिससे ए की मृत्यु हो जाती है। बी हत्या का दोषी नहीं है, क्योंकि अपनी आत्मरक्षा करते हुए अगर आप किसी के जान भी ले लेते हैं तो दोषी नहीं माना जाता। ये तो बात की बात है, जब कोर्ट फैसला करेगी कि आप दोषी है या नहीं। ए अपनी कार से बी को टक्कर मार देता है, बी की मृत्यु हो जाती है। ए हत्या का दोषी नहीं है, बल्कि उस पर दुर्घटना का केस चलेगा और उसके हिसाब से दंड मिलेगा। ए एक पुलिसकर्मी है, वह आतंकवादी संगठन के मुठभेड़ में एक या कई आतंकवादियों को मार देता है। ए हत्या का दोषी नहीं है, बल्कि उसे जो है सांत्वना दिया जाता है। फिर उसके बाद में आता है किसके सामने, यानी कि गवाह। अगर घटना के समय कोई मौजूद हो तो उनकी जानकारी अवश्य देनी चाहिए। छठवां पॉइंट हो गया। सातवां पॉइंट, किससे, मतलब किस चीज से उन्होंने अपराध किया है, अपराध करने के लिए किन हथियार का प्रयोग किया गया, पिस्तौल, डंडे, राड, चैन, हॉकी, ईंट। अगर कोई धोखाधड़ी का मामला हो तो आप stamp paper, letter head, internet, mobile आदि जानकारी जरूर प्रदान करें। फिर आठवां पॉइंट आता है किस प्रकार, क्या प्रकरण अपनाया गया, क्या प्रकरण अपनाया गया अपराध करने के लिए उसको लिखें, क्या प्रकरण अपनाया गया, क्या किया, यानी कि अपराध के बारे में आपको लिखना है। इन सभी को मिलाकर क्या किया गया जो कि अपराध होता है उसको लिखें। इस प्रकार आप सब आसानी से FIR को लिख सकते हैं और आपको जो है police अधिकारी भी सहयोग कर सकता है। और police अधिकारी को भी जब आप बताएंगे तो यही आधार बिंदु होता है जो हमने नौ पॉइंट बताया है, जो क्वेश्चन मार्क्स है। FIR आप जहां घटना हुई है उसके अलावा भी भारत के किसी भी थाने में जाकर आप FIR लिख सकते हैं, लिखवा सकते हैं। FIR न लिखे जाने के कई कारण होते हैं। मुख्यतः क्राइम रेट अधिक न हो इस कारण नहीं लिखी जाती है, जो कि गैरकानूनी कारण है। दूसरा कारण अपराध की सत्यता पर शक होता है, जिस कारण police FIR लिखने से पहले जांच करना चाहते हैं। आपको जो कानूनी प्रावधान है उसको हम बात बता रहे हैं। FIR लिखवाना आपका अधिकार है, जो सीआरपीसी की धारा एक सौ चौवन में संज्ञेय मामले में FIR दर्ज होती है। संज्ञेय मामले से तात्पर्य जो आ, कह सकते हैं कि आपका सीरियस ऑफेंस है। अगर थाने में आपकी FIR नहीं लिखी जाती है तो आप उनके ऊपर के किसी भी अधिकारी, चाहे वो एसपी हो, डीएसपी हो, से आप FIR लिखने के लिए बोल सकते हैं। और एसपी चाहे तो उसी दिन या उसी थाने में या किसी अन्य थाने में या एक नया थाना बनाकर जो है आपका FIR दर्ज करेगा। साथियों, आपको ये वीडियो कैसे लगी इसलिए कमेंट्स बॉक्स में जरूर लिखिएगा। हम यहाँ पर जन जागरूकता कार्यक्रम के आधार पर इस वीडियो को आपके लिए उपलब्ध कराए हैं, ताकि आपके साथ में कोई मुसीबत हो या मुसीबत आ जाए तो आपको क्या करना चाहिए, इस बारे में हम आपको जानकारी दे रहे हैं। आपको ठीक लगे तो ज़रूर शेयर कीजिएगा, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसके बारे में जानकारी हो और आप भी जागरूक बनकर जागरूक नागरिक की भांति आप अपने अधिकारों का प्रयोग कर सकते हैं। Thank you.